नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं मंगल राशि परिवर्तन प्रभाव को लेकर। 5 फरवरी 2024 सायंकाल सात बजकर के नौ मिनट पर भूमिपुत्र अपनी वर्तमान धनु राशि को छोड़कर अपनी उच्च राशि makar rashi में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां की वो 15 मार्च 2024 की शाम तक रहेंगे और इसके पश्चात फिर कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। मंगल कौन है? मंगल हिम्मत, शक्ति, पराक्रम, उत्साह, हथियार, वाद विवाद, क्रोध, अहंकार है मंगल। प्रिय दर्शकों, मंगल अपने इन्हीं कारकत्वों के कारण हमारे जीवन के विभिन्न पहलुओं को नियंत्रित करते हैं। जन्म कुंडली में मंगल का बली होना जातक को साहसी बना देता है। ऐसा जातक किसी से दबने वाला नहीं, सदैव मेहनत में विश्वास रखने वाला बन जाता है। और वहीं मंगल का कमजोर होना जातक को दब्बू बना देता है। ऐसा जातक कहीं ना कहीं जीवन काल में घबरा कर वो उचित निर्णय नहीं ले पाता जिससे कि वो श्रेष्ठ सफलता हासिल कर सके। देखा जाए तो मंगल का गोचर लगभग हर 45 दिन के बाद बदलते हैं, मंगल अपनी राशि परिवर्तन करते हैं। लेकिन जब मैं मंगल के गोचर की चर्चा करता हूं तो आपके सम्मुख बृहद चर्चा करता हूं और उसके पीछे सिर्फ एक कारण है, और वो ये है कि मैं मानता हूं कि जो लोग कर्म में विश्वास रखते हैं, जिनका पूरा भरोसा पुरुषार्थ से जुड़ा हुआ है, उन्हें मंगल के गोचर को भलीभांति अवश्य समझना चाहिए। प्रिय दर्शकों, कल हमारी चर्चा मेष से लेकर kanya rashi पर्यंत इन छह राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर कैसा रहने वाला है, आपके जीवन में मंगल कैसा परिवर्तन लेकर के आ रहे हैं, इस विषय पर हमारी चर्चा हुई थी।
और आज चर्चा आगे की जो बाकी की छह राशियां हैं, तुला, वृश्चिक, धनु, मकर, कुंभ और मीन, इन छह राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर कैसा होगा इसे आज हम समझेंगे। प्रिय दर्शकों, इस समय गोचर कुंडली की स्थिति को यदि एक बार आप समझें तो गोचर कुंडली में देवगुरु बृहस्पति mesh rashi में संचरण कर रहे हैं। मंगल अपनी उच्च राशि में संचरण करेंगे और राहु का संचरण मीन में है। तो मीनगत राहु से मंगल का जो संबंध है वो तीसरे ग्यारहवें का बन जाएगा। शनि के साथ द्विद्वादश का संबंध और देवगुरु बृहस्पति के साथ केंद्र का संबंध, जहां मंगल की चौथी दृष्टि देवगुरु बृहस्पति पर होगी। उच्च राशि में गोचर करते हुए मंगल अपने ही राशि में बैठे देवगुरु बृहस्पति पर अपनी चौथी दृष्टि डालेंगे, जिससे देवगुरु के बल में वृद्धि होगी और देवगुरु के कारण मंगल के बल में वृद्धि। ये अपने आप में अद्भुत संयोग और बेहद श्रेष्ठ प्रभाव देने वाला समय होगा। चलिए चर्चा प्रारंभ करते हैं। प्रारंभ में ही बता दूं, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं। तुला राशि के जातकों के लिए मंगल का यह गोचर आपकी राशि से चतुर्थ भाव में होने जा रहा है, यानी आपके लिए मंगल रुचक राजयोग का निर्माण करेंगे। यह समय आपके लिए बेहद महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। यूं समझ लीजिए आपके सुखों में वृद्धि होने वाली है, आय में बढ़ोतरी होने वाली है, नया कार्य, नई नौकरी प्राप्त होने वाली है। यह गोचर पूरी तरह से आपके लिए उन्नतिकारक बनने वाला है। यदि आप मशीनरी, ऑटोमोबाइल इत्यादि के फील्ड से जुड़े हुए हैं तो कहना नहीं, आपके पद में वृद्धि होने वाली है। या इस तरह की शिक्षा आपने ग्रहण कर रखी है तो आपको नई नौकरी मिलने वाली है। पारिवारिक स्थिति भी बेहतर दिखाई पड़ रही है। इस गोचर काल के दौरान भूमि भवन से संबंधित जितने भी आपके कार्य हैं सब बनेंगे। कोई बड़ी प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, कोई बड़ी प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं तो समझ लीजिए वो प्रॉपर्टी अच्छे दामों पर बिकने वाली है। यानी कुल मिलाकर के यह गोचर बहुत बढ़िया है। और तो और इस गोचर काल के दौरान आपका कोई ऐसा सपना जो बहुत दिनों से पूरा नहीं हो पा रहा था पूरा होगा। दाम्पत्य जीवन में छोटी मोटी परेशानियां आएंगी, मतभेद होगा, छोटी छोटी बातों को लेकर के छोटे छोटे मुद्दों पर आप लड़ेंगे, लेकिन इससे प्रेम में वृद्धि होगी, इससे कोई नुकसान परेशानी नहीं होने वाली है। आइए मंगल के इस गोचर को मैं जरा एक बार आपको बृहद रूप से समझाता हूं। आप ये तो जानते ही हैं कि मंगल के पास तीन दृष्टियां हैं, सभी ग्रहों के पास सातवीं दृष्टि होती है, मंगल के पास दो दृष्टि विशेष है। चतुर्थ भाव में गोचर करते हुए देखा जाए तो मंगल आपके लिए धनेश और सप्तमेश बनकर के सुख भाव में गोचर करेंगे, जो कि अत्यंत श्रेष्ठ है। प्रिय दर्शकों, चतुर्थ भाव में गोचर कुंडली में जब कोई ग्रह गोचर करता है, विशेष करके पापग्रह, तो कहीं ना कहीं थोड़ी परेशानी लाता है। यहाँ एक चीज गौर करने वाली बात है कि मंगल यहाँ दिग्बल से विहीन हो जाते हैं और साथ ही साथ कालपुरुष की कुंडली के हिसाब से मंगल की यहाँ पर नीच राशि होती है, पर अपनी उच्च राशि में गोचर करते हुए और तो और देव गुरु बृहस्पति से केंद्र का संबंध बना करके षष्ठ में राहु, निसंदेह यह गोचर आपके लिए राहत प्रदान करने वाला है। तुला राशि के जातकों के लिए वर्तमान में शनिदेव का राशि से पंचम में चलना आपको कहीं ना कहीं मानसिक रूप से परेशान किए हुए है, परंतु मंगल का यह गोचर आपके लिए सहयोगी होगा। हाँ, ये जरूर ध्यान रखिएगा, शनिदेव की तीसरी दृष्टि के कारण दाम्पत्य जीवन में थोड़ी परेशानी जो उत्पन्न हो रही थी वो देवगुरु बृहस्पति संभाले हुए हैं। मंगल की दृष्टि तो कहीं ना कहीं कलह मतभेद की स्थिति उत्पन्न होगी, हालांकि इसे आप संभाल लेंगे। मंगल की भले ही नीच से ही, लेकिन दसम भाव पर दृष्टि पड़ना कार्य क्षेत्र में सफलता के दृष्टिकोण से बहुत बढ़िया। और सबसे बड़ी बात है आय, आय में जबरदस्त वृद्धि के संयोग, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की भी पांचवी दृष्टि लाभ भाव पर होगी। मंगल की दृष्टि से दृष्टि देवगुरु बृहस्पति और बलवान होंगे और उनकी दृष्टि जब लाभ भाव पर पड़ेगी तो इन दोनों की दृष्टि को सम्मिलित एक तरह से माना जाएगा, क्योंकि देवगुरु के साथ मंगल भी दृष्टि डाल रहे हैं। फलतः लाभ के दृष्टिकोण से यह गोचर तुला राशि के जातकों के लिए अत्यंत श्रेष्ठ है। अब सवाल यह उठता है कि लाभ ऐसे तो हो नहीं सकता, यानी कुछ नए कार्य होंगे आपके, कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में भी यह गोचर आपके लिए सफलता प्रदान करने वाला है। यानी कुल मिलाकर के देखें तो तुला राशि के जातक निसंदेह इस गोचर से विशेष लाभ प्राप्त करने वाले हैं। अब बात आती है विद्यार्थियों की, बहुत बढ़िया, नौकरी पेशा बहुत बढ़िया, भूमि भवन वाहन हर तरह का सुख आपको मिलने वाला है, कहीं कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं। परंतु इतना जरूर ध्यान रखिएगा, कार्यक्षेत्र में रहे वहां बॉस का, घर में रहे तो पिता का सम्मान करिएगा, हनुमान जी की आराधना करिएगा। हनुमान जी की आराधना से यह गोचर और ज्यादा आपके लिए उत्तम होगा। बाकी मैं बता दूं, मंगल का यह गोचर हर तरह से आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होने वाला है। vrisgchik rashi, 5 February 2024, भूमिपुत्र अपनी वर्तमान धनुराशि को छोड़कर अपनी उच्च राशि मकर राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं। देखा जाए तो वर्तमान समय में मंगल आपकी राशि से दूसरे भाव में गोचर कर रहे हैं और अब आपकी राशि से तीसरे भाव में, और वो भी उच्च राशि में गोचर करने जा रहे हैं। आप समझ सकते हैं यह गोचर आपके लिए परम उपयोगी है। यूं समझ लीजिए एक नई शक्ति, एक नई ऊर्जा का संचार। यह गोचर बहुत बढ़िया है। अगर आप पुरुषार्थी हैं, मेहनत में विश्वास रखते हैं, तो समझ लीजिए यह गोचर आग भरने वाला है। आप बस तैयार रहिए। तृतीय का मंगल वैसे ही बहुत बढ़िया माना जाता है, साहस का भाव है, पराक्रम का भाव है, और यहां पर मंगल अत्यंत श्रेष्ठ प्रभाव देने वाले बन जाते हैं। यानी प्रयास करना है, सही प्रयास, और सभी दिशाओं से लाभ। कोशिश करिए, सफलता मिलेगी। विद्यार्थी हैं तो सफलता, नौकरी पेशा जबरदस्त सफलता, व्यापारी वर्ग सफलता, खिलाड़ी हैं, सेना, मिलिट्री, पुलिस, इन क्षेत्रों में जाना चाहते हैं, जबरदस्त सफलता। पारिवारिक जीवन में सकारात्मक ऊर्जा भरने वाला है यह गोचर। कोई बड़ा परिवर्तन करने की तैयारी आपने कर रखी थी, कर डालिए। यह गोचर बहुत बढ़िया है। छोटे भाई बहनों से आपको सहयोग मिलेगा। बताते चलूं, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं या बता रहा हूं। जीवन में आगे बढ़ने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए यह गोचर बहुत बढ़िया है। आपके अपने जो शुभ चिंतक हैं उनसे विशेष सलाह आपको मिलेगी। स्वास्थ्य आपका तंदुरुस्त दुरुस्त रहने वाला है और सबसे बड़ी बात, आप अपने हर प्रयास में इस गोचर काल के दौरान सफल होंगे। वर्तमान समय में देखा जाए तो शनि की ढैया चल रही है। आपको ढैया के कारण कहीं ना कहीं मानसिक अशांति और परेशानी पा रहे हैं। अब देखिए, शनि की जो ढैया है वो ढाई साल की है और मंगल का यह गोचर ज्यादा से ज्यादा पैंतालीस दिन का। अब पैंतालीस दिन और ढाई साल में भेद तो होगा ना। जहां शनिदेव ढाई साल रहेंगे वहां के प्रभाव में अंतर तो वो लाएंगे, लेकिन ये जो छोटे-छोटे गोचर के परिवर्तन हैं ये भी बहुत मायने रखते हैं। अब गौर करिए तो मंगल षष्ठेश और लग्नेश होकर के तृतीय भाव में गोचर करेंगे। किसी तरह की परेशानी से जूझ रहे हैं, रोग, रिपु, ऋण, हर तरह की परेशानी से मुक्ति दिलाएंगे। आत्मविश्वास में जब समय बुरा हो, शनि देव की ढैया में क्या होता है, आत्मविश्वास में कमी आ जाती है, मन किसी काम में नहीं लगता, एक अज्ञात भय, एक चिंता की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। अब जरा सोच के देखिए, देखिए कि वो चिंता, वो परेशानी आपको उससे मुक्ति मिलेगी, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, आपके द्वारा उठाया गया कदम आपको सफलता प्रदान करेगा। जबरदस्त। मंगल की चौथी दृष्टि पड़ेगी षष्ठ भाव पर, जहां उनकी खुद की राशि है, देवगुरु हैं, रोग रिपु ऋण, निश्चिंत हो जाइए। बैंक से लोन लेना है, काम बनने वाला है। मंगल की दृष्टि भाग्य भाव पर पड़ेगी, जबरदस्त, भाग्य में वृद्धि, यात्रा आपके लिए होगी, यात्रा आपके लिए लाभप्रद, धार्मिक कृत्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। और सबसे बड़ी बात, मंगल की दृष्टि दसम भाव पर, देवगुरु बृहस्पति की सम्मिलित दृष्टि, जबरदस्त। कोई प्रतियोगी परीक्षा है तो विद्यार्थियों के लिए इससे बढ़िया समय नहीं होगा। अब जाहिर सी बात है, जरूरी तो नहीं कि हर कोई किसी के लिए परीक्षा इसी समय हो, पर है तो लाभ मिलेगा। यह गोचर हर तरह से आपके लिए लाभ उत्पन्न कराने वाला है। आप बस एक ही मूल मंत्र याद रखिए, कमर कस लीजिए, कमर कस लीजिए। ये जो मंगल की आठवीं दृष्टि है दसम भाव पर और देवगुरु की भी दृष्टि वहीं पर, बहुत ही बढ़िया होने वाला है ये। इस समय गोचर कुंडली में राहु आपकी राशि से पंचम में चल रहे हैं। पंचम के राहु के कारण कहीं ना कहीं थोड़ी चिंता परेशानी तो आ ही जाती है। हालांकि राहु भी बुद्धिमत्ता उत्पन्न कराते हैं। राहु से तीसरे ग्यारहवें का संबंध मंगल का, यूं समझ लीजिए कि अगर आप राजनीतिज्ञ हैं तब तो कहना ही नहीं, बड़े पद के लिए तैयार रहिए। कोई नया कार्य करना चाहते हैं, कोई बड़ा कार्य करना चाहते हैं, कुछ अनोखा करना चाहते हैं, तो समझ लीजिए ये समय आपका है।
आप बस कदम उठाइए और सफलता मिलेगी। हनुमान जी की शरण में बने रहेंगे तो ढैया से भी राहत मिलेगी और मंगल का भी बल आपको मिलेगा। मंगल को अपने बलि करिए, लाल चंदन का टीका लगाइए, लाल रंग का वस्त्र मंगलवार के दिन धारण करिए, खाने में मसूर का प्रयोग, दाल जो होता है उसका प्रयोग करिए, छोटे भाई बहन है तो उनका सम्मान करिए, बस तैयार हो जाइए। यह गोचर आपके जीवन काल में एक बदलाव लेकर के आ रहा है। शनि की इस ढैया के काल में मानसिक अशांति और परेशानी के इस समय में आपके लिए एक बहुत बड़ी राहत की सूचना है। यह गोचर बहुत बढ़िया है। धनुराशि 5 February 2024, भूमिपुत्र अपनी वर्तमान धनु राशि को छोड़कर, यानी वर्तमान समय में मंगल आपकी राशि पर है, आपकी राशि से दूसरे भाव में अपनी उच्च राशि में प्रवेश करने वाले हैं। ये जो दूसरा भाव है ये वाणी का है, खानपान का है। अब देखा जाए तो मंगल आपके लिए व्ययेश और साथ ही साथ पंचमेश होकर के द्वितीय भाव में गोचर करेंगे। अब ये तो तय है कि वाणी का व्यय होगा, क्योंकि व्ययपति बनकर के द्वितीय में गोचर करेंगे और भी उच्च राशि में, और साथ ही साथ पंचमपति बनकर के कुंडली के गोचर कुंडली के द्वितीय भाव में होंगे। सो ये भाषण कला योग भी है, तो भाषण में भी वृद्धि होगी। आप जान लीजिए, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बता रहा हूं। तो वाणी में कड़वाहट भी होगी, वाणी का अधिक व्यय भी होगा और अधिक वाणी का प्रयोग भी होगा, यानी कहीं ना कहीं भाषण भी खूब होगा। अब अगर आप राजनीतिज्ञ हैं तो आनंद लीजिए। बाकी देखा जाए तो यह ग्रह, यह जो गोचर है आपकी राशि से द्वितीय भाव में होने जा रहा है, आर्थिक दृष्टिकोण से कहीं ना कहीं थोड़ी चिंता की स्थिति उत्पन्न होगी, क्योंकि व्ययपति बने। अच्छा, ये भी बड़ा कमाल का विषय है कि ये महाधनी योग के समान भी फल देगा और व्ययपति बनकर के द्वितीय भाव में गोचर करेंगे तब, यानी कहीं ना कहीं धन खर्च होगा, लेकिन इसे हम व्यर्थ का व्यय नहीं कहेंगे। अब जरा समझिए, आपने प्रॉपर्टी कोई खरीद ली और पैसा उसके बदले दिया तो ये व्यर्थ का व्यय तो हुआ नहीं, तो इससे आर्थिक मजबूती तो आएगी, लेकिन आपका पैसा जो है रखा हुआ वो कहीं ना कहीं खर्च होगा। परंतु यहां एक बात ध्यान रखिए कि मंगल पंचम पति बनकर के द्वितीय में गोचर करेंगे, सो आपका मन बहुत ज्यादा लॉटरी, सट्टा, जुआ इन चीजों में लगेगा। हालांकि एक बात बता दूं कि इन चीजों से पैसा भी आपको बहुत आने वाला है, पर आपको सचेत रहना है। पैसे तो आएंगे पर संभव है इन्हीं में पैसे जाएंगे भी, तो सावधानी। जो आपके अधीनस्थ हैं उनका सम्मान करिए, उनसे बहुत शालीनता से पेश आइए, और जो आपके ऊपर के लोग हैं उनका भी आपको सम्मान करना है। बाकी भविष्य को लेकर के तो कोई चिंता ही नहीं है, तैयारी कदम करिए, आगे बढ़ाइए कदम। जो भी आपकी परेशानियां हैं एक एक करके दूर होने वाली है। स्वास्थ्य को लेकर के कोई चिंता है, कोई बड़ा परिवर्तन करने की सोच रहे हैं तो करिए। बाकी खान पान पर नियंत्रण बहुत आवश्यक है। मद्यपान, मांसाहार, इससे दूरी बनाइए। योग ध्यान का सहारा लीजिए। संतान पक्ष को लेकर के यदि कोई चिंता है वो चिंता दूर होगी। संतान से किसी बात को लेकर के कोई अनबन इत्यादि थी वो दूर होने वाली है। यानी कुल मिलाकर के देखें तो यह गोचर कई मामलों में तो अच्छा है और कई मामलों में थोड़ी चिंता भी है। अगर आप कंसल्टेंट हैं, परामर्श देने का काम करते हैं, यदि आप ज्योतिषी हैं, कथावाचक हैं, नेता हैं, आनंद लीजिए इस समय का।
आपकी भाषण कला से, आपकी शक्ति से, भाषण की शक्ति से लोग अनायास ही आपकी ओर खींचेंगे। बहुत बढ़िया है। आइए मंगल के इस गोचर को जरा मैं यहां बोर्ड पर आपको समझाता हूं। आप जानते हैं मंगल के पास तीन दृष्टियां हैं। मंगल अपनी चौथी दृष्टि डालेंगे पंचम भाव पर, जहां देवगुरु बृहस्पति विद्यमान है। कहना नहीं कि कितना श्रेष्ठ है, जबरदस्त। मंगल और गुरु का यह संबंध जो केंद्र का संबंध है अत्यंत श्रेष्ठ माना जाएगा। विद्यार्थियों के लिए तो जबरदस्त, रिसर्च रिसर्च करने वालों के लिए भी बहुत बढ़िया। और तो और मैंने कहा ज्योतिषी हैं, कथावाचक हैं, आपके लिए बहुत ही बढ़िया है यह गोचर। और मंगल की जो दृष्टि है वो अष्टम भाव पर होगी, कहीं कोई दिक्कत नहीं। हाँ, खान पान पर नियंत्रण हो, रखना होगा। अब मद्यपान करके वाहन चलाएंगे तो दुर्घटना तो घटित होगी ही, यानी अज्ञानतावश, जल्दबाजी में या असावधानी वशात अगर आपकी दुर्घटना होती है तो इसके लिए ग्रह को, ग्रह तो ठीक है हर चीज के लिए जिम्मेदार है, लेकिन आपको अपनी जिम्मेदारी समझनी होगी। तो आप किसी भी तरह के जल्दबाजी या कहीं ना कहीं लापरवाही से अपना नुकसान करते हो तो उसको समझ लीजिएगा। बाकी भाग्य का साथ जबरदस्त मिलेगा। मंगल की दृष्टि पड़ेगी भाग्य भाव पर देवगुरु बृहस्पति की सम्मिलित पांचवी दृष्टि के साथ। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। अब यहां गोचर कुंडली को जरा समझिए तो यहां चतुर्थ में राहु चल रहे हैं, जो कहीं ना कहीं माता के स्वास्थ्य में कमी, माता को लेकर के चिंता दे रहे थे। अब अगर माता के कारण, माता के स्वास्थ्य के कारण डॉक्टरों के पास आपके पैसे जा रहे थे तो ठीक है, तो जरूरी भी है ये, तो इसके लिए तो चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। बाकी मंगल का यह गोचर ठीक है। दो बातें, अब ये तो उन लोगों के लिए मैंने बहुत बढ़िया कह दिया, लेकिन अब सब कोई कथावाचक और ज्योतिषी और वक्ता तो नहीं है, प्रोफेसर तो नहीं है, तो बाकियों के लिए अगर आप गृहिणी हैं तो जरा सचेत रहिए। वाणी के कारण थोड़ी परेशानी हो सकती है, कड़वी वाणी का प्रयोग कम करिए। बाकी के सभी के लिए मैं कहना चाहता हूं, जिनका काम दिन भर बोलना ही नहीं है वो अपनी वाणी का सोच समझ करके इस्तेमाल करें। वाणी के अधिक व्यय से शत्रुता उत्पन्न हो सकती है, परेशानी में आप पड़ सकते हैं। बाकी मंगल के इस गोचर का और अधिक लाभ उठाने के लिए हनुमान जी की आराधना करिए, हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए और साथ ही साथ कड़वी वाणी के प्रयोग से बचिए। बाकी यह गोचर आपके लिए लाभप्रद सिद्ध होगा। makar rashi, 5 February 2024, भूमिपुत्र अपनी वर्तमान धनुराशि को छोड़कर आपकी राशि अर्थात makar rashi में प्रवेश करने जा रहे हैं, जहां की ये उच्च के होते हैं। यह भाव क्या है? आपका व्यक्तित्व है, आपका शरीर, आपकी आत्मा, आपके स्वास्थ्य, सब सब कुछ यहीं से जाना जाता है। अब जरा समझिए, मंगल आपके लिए कोई विशेष कारक ग्रह नहीं है, क्योंकि ये लाभेश होते हैं, तो छठे से छठा होने के चलते लाभ भाव भी कोई कारक भाव नहीं है। परंतु मंगल का गोचर आपके राशि पर होना निसंदेह आपके जीवन काल में नई उपलब्धियां पाने का समय है। मंगल का यह गोचर आपको आपके कार्यक्षेत्र में जबरदस्त सफलता दिलाएगा। बेरोजगार हैं तो रोजगार दिलाएगा। कारोबार नया प्रारंभ करने की सोच रहे हैं तो यह बेहतरीन समय है।
बीते दिनों में व्यापार में कोई परेशानी आई थी वो दूर होगी। कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं, पार्टनरशिप में कोई कार्य करना चाहते हैं, कर सकते हैं। पारिवारिक जीवन में भी खुशियां। हालांकि याद रखिएगा कि मंगल आपके व्यक्तित्व से संपर्क कर रहे हैं, फलतः चरित्र में थोड़ी अकड़ तो आ ही जाएगी, घमंड की मात्रा तो बढ़ ही सकती है, तो इस पर आपको ध्यान रखना होगा। बाकी अपने आप को शांत रखने का प्रयत्न करिए, अपनी ऊर्जा का सही ढंग से इस्तेमाल करिए, मन की चंचलता पर नियंत्रण करिए। इस दौरान खेलकूद का हिस्सा बनिए, अपने आप को फिट रखने का प्रयत्न करिए। अगर अनफिट हैं तो समझ लीजिए मंगल का यह गोचर आपको फिट कराने के लिए आया है। स्वास्थ्य में किसी भी तरह की परेशानी है तो खुद को फिट करिए, स्वास्थ्य ठीक होगा। देखिए, मंगल लाभेश और साथ ही साथ सुखेश बनकर के आपकी राशि पर गोचर करेंगे। भूमि, भवन, वाहन, हर तरह के सुखों में वृद्धि, क्योंकि गोचर कुंडली में समय देवगुरु यहां पर हैं। मंगल की चौथी दृष्टि पड़ेगी देवगुरु पर, यह बहुत बढ़िया संबंध है। फलतः भूमि, भवन, वाहन के सुखों में वृद्धि, माता के स्वास्थ्य में कहीं कोई परेशानी आ रही थी वो भी दूर होगी। मंगल लाभेश होकर के आपके व्यक्तित्व के साथ संबंध जोड़ेंगे, सो मन कहीं ना कहीं अधिक से अधिक धन कमाने की ओर जाएगा। और सीधी सी बात है, अगर मन धन कमाने की ओर जा रहा है तो धन का आगमन भी होगा और श्रेष्ठ आगमन होगा, धन आगमन होगा ही होगा। अब उस धन को आप भूमि इत्यादि में लगा दें तो कहना ही नहीं। दाम्पत्य जीवन में थोड़ी कलह की स्थिति होगी, क्योंकि मंगल का आपके व्यक्तित्व से संबंध कलह की स्थिति उत्पन्न करता है, लेकिन उसे आप संभाल लेंगे, ज्यादा चिंता की कोई आवश्यकता नहीं। याद रखिए, अहंकार के कारण अगर आपका घर खराब हो तो बात अलग है, परंतु अगर आप खुद पर नियंत्रण रख करके चलें तो समझ लीजिए इस गोचर से कहीं कोई नुकसान, कहीं कोई परेशानी नहीं होगी। मंगल की जो आठवीं दृष्टि है वो अष्टम भाव पर पड़ेगी, देवगुरु बृहस्पति की पांचवी दृष्टि के साथ सम्मिलित, जो कि अत्यंत श्रेष्ठ है। स्वास्थ्य से संबंधित कोई गंभीर परेशानी, यूं समझ लीजिए इसे कि आप ये आयुवर्धक होगा, यानी किसी भी तरह से आपके स्वास्थ्य में कोई परेशानी आ गई है, कोई दीर्घकालिक रोग आपको पकड़ लिया है, यानी स्वास्थ्य को लेकर के अगर आप जूझ रहे हैं तो समझ लीजिए कि गुरु और मंगल की दृष्टि, उच्च के मंगल और गुरु की जो दृष्टि है, आपको आयु का वर्धन करके देगी, आयु में आपकी वृद्धि होगी। यानी मकर राशि के जातकों के लिए अगर देखा जाए तो यह गोचर हर तरह से अत्यंत श्रेष्ठ सिद्ध होने वाला है। अब सवाल उठता है कि आपको और किन चीजों का ख्याल रखना होगा। देखिए, मंगल चतुर्थेश होकर के लग्न में गोचर करेंगे आपके, यानी आपकी चंद्र राशि पर। बता दूं, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बता रहा हूं। तो सबसे पहले आपको अपने भीतर कुछ बदलाव लाना होगा। बहुत जल्दी में कोई निर्णय लेना, दूसरों के लिए अपमानजन्य शब्द का इस्तेमाल करना, खान पान आपका नियंत्रित न होना, वाणी की कड़वाहट, इससे बात बिगड़ सकती है, तो इसका जरूर ख्याल रखिए। बाकी यह गोचर आपके लिए बहुत बढ़िया है। क्या करना है उपाय? हनुमान जी की आराधना, हनुमान जी के मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए, हनुमान चालीसा का पाठ करिए। बाकी यह गोचर आपके लिए उत्तम है। कुंभ राशि, 5 फरवरी 2024, भूमिपुत्र अपनी वर्तमान धनुराशि को छोड़कर मकर राशि में जहां कि वो उच्च के होते हैं प्रवेश करने जा रहे हैं। देखा जाए तो मंगल जो कि आपके लिए तृतीय और दसम भाव के स्वामी होंगे, बारहवें भाव में इनका गोचर, कर्म भाव के स्वामी का बारहवें भाव में गोचर बहुत शुभ नहीं कहा जा सकता। मंगल का यह गोचर कहीं ना कहीं आपके जीवन काल में तमाम परेशानियां लेकर के आ रहा है। घर परिवार के मध्य कलह की स्थिति उत्पन्न कराएगा। आपको बहुत सचेत रहना है। बल्कि एक बात बता दूं, चाहे वो छोटे भाई बहन हो, कार्य क्षेत्र में चाहे आपके साथ के आपके नीचे के लोग हों, अपनी मर्यादा से बाहर मत आइएगा। अपनी मर्यादा में रहने की आवश्यकता है, नहीं तो आपके अपने ही आपके विरुद्ध हो जाएंगे। आपके क्रोध के कारण, वाणी पर नियंत्रण न रख, रख पाने के कारण, जल्दबाजी में लिए गए फैसले के कारण आपको जो नुकसान और परेशानी होने वाली है, आप कह सकते हैं सामाजिक स्तर पर आपके मान सम्मान में कमी आने वाली है। बताते चलूं, यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बताने जा रहा हूं। हालांकि इस गोचर काल से कुछ लाभ की भी स्थिति है, क्या है वो भी मैं अभी आपको बोर्ड पर समझाऊंगा। जो लोग विदेश से जुड़कर के काम करना चाहते हैं उनके लिए कहीं ना कहीं अच्छा परिणाम हो सकता है, कोई अच्छी डील आपको मिल सकती है। विद्यार्थियों की बात करूं तो शिक्षा के क्षेत्र में कहीं ना कहीं भटकाव की स्थिति ही दिखाई पड़ रही है, मन बहुत ज्यादा पढ़ाई में नहीं लगेगा। व्यय भाव का मंगल खर्च में वृद्धि कराएगा। इस गोचर काल में आपको अपने स्वास्थ्य का भी विशेष ध्यान रखना होगा। बेवजह के वाद विवाद से जितना हो सके दूर रहना होगा। वाहन चलाते समय सावधानी बरतनी होगी। किसी भी तरह के गैर कानूनी काम का हिस्सा आपको नहीं बनना है। इन सभी बातों का ख्याल रखिए। कुंभ राशि के जातकों को वर्तमान समय में साढ़े साती की मध्य ढैया चल रही है। शनिदेव इस समय आपकी राशि पर है, तो वहीं बुध आपकी राशि से द्वितीय भाव में, दूसरे माफ करिएगा राहु आपकी राशि से द्वितीय भाव में। राहु का दूसरे भाव में होना कहीं ना कहीं खान पान में गलत आदत लग जाए इसकी सूचना देता है। अब देखा जाए तो मंगल उच्च राशि में आपकी राशि से बारहवें भाव में गोचर करने जा रहे हैं। दसमपति जाकर के जब बारहवें में गोचर करते हैं तो कार्यक्षेत्र में स्थिति अनियंत्रित हो जाती है, उठापटक की स्थिति शुरू हो जाती है, कार्यक्षेत्र में लगातार परेशानियां बनने लगती हैं, आपके साथ के लोग आपके विरुद्ध होने लगते हैं। बेहतर करने के बावजूद वो जो मान सम्मान मिलना चाहिए उसमें कमी आ जाती है। उच्चाधिकारियों से व्यर्थ के टेंशन और परेशानियां होने लगती हैं। अब देखा जाए तो मंगल की जो चौथी दृष्टि है वो कहीं ना कहीं तीसरे भाव पर होगी। जैसा मैंने कहा था कि कुछ ना कुछ अच्छाई तो अवश्य निकलेगी। यहीं पर देवगुरु बृहस्पति बैठे हैं, मंगल अपने स्वयं के घर को देखेंगे और देवगुरु बृहस्पति के ऊपर दृष्टि डालेंगे। फलतः एक अच्छी बात है कि इन तमाम परेशानियों के मध्य जो चीज आपके साथ लगातार बना रहेगा वो है आपका पुरुषार्थ, वो है आपकी हिम्मत।
अगर आप अपने छोटे भाई बहनों का सम्मान करें, उनके साथ संबंध मधुर बनाए रखें, अपनी मर्यादा को न भूलें, तो उनकी ओर से भी आपको सहयोग मिलेगा। ये अच्छाई आपके लिए मैं बता रहा हूं। अब जरा सोच के देखिए कि देवगुरु बृहस्पति का सहयोग आपको मंगल की दृष्टि से सम्मिलित होकर के मिल जाए तो ये क्या कम है। मंगल ज्यादा से ज्यादा व्यय करा सकते हैं, ठीक है, अगर हमारा व्यय सही दिशा में हो, सही कार्य में हो, तो चिंता की क्या बात। मंगल की दृष्टि षष्ठ भाव, भाव पर होगी, फिर फलतः भूलकर भी गोचर काल के दौरान किसी को ऋण मत दीजिएगा। ऋण ले तो सकते हैं पर देना नहीं, लेने से भी बचना ज्यादा अच्छा होगा। जीवन साथी के साथ जितना हो सके संबंध मधुर बनाए रखने का प्रयत्न करिएगा। ये अच्छी बात है कि देवगुरु की दृष्टि मंगल के साथ सम्मिलित पड़ेगी, फलतः दाम्पत्य जीवन में थोड़ा बहुत नोक झोंक हो भी जाए तब भी जीवन साथी की इतनी बुद्धिमत्ता तो दिखा ही सकते हैं। जीवन साथी से इतनी बुद्धिमत्ता की उम्मीद तो हम करेंगे ही कि दाम्पत्य जीवन में कोई विशेष परेशानी नहीं आएगी। फिर भी मद्यपान, मांसाहार, इससे पूरी तरह दूरी बना करके रखना है। गलत कार्यों में नहीं पड़ना, क्योंकि गलत कार्यों के कारण नाम, मान सम्मान की हानि, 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 बदनामी होने वाली है। तो सचेत रहिए, किसी भी तरह का कोई गैरकानूनी काम मत करिए। गैरकानूनी काम करने वालों का साथ न दीजिए, न उनका साथ लीजिए। और सबसे जरूरी उपाय है हनुमान जी की आराधना करिए, हनुमान जी की शरणागति ग्रहण करिए। हनुमान जी की शरण में बने रहेंगे तो आप समझ लीजिए कि आप हर तरह की परेशानी से बच जाएंगे। सो हनुमान जी की शरण में रहिए, उनके मंदिर में जाइए, उनका दर्शन करिए, साढ़े साती से भी बचाव होगा और मंगल के इस गोचर में भी आपको राहत मिल जाएगी। तो यही उपाय करिए, सुरक्षित रहेंगे आप। meen rashi, 5 February 2024, भूमिपुत्र अपनी वर्तमान धनुराशि को छोड़कर अपनी उच्च राशि makar rashi में प्रवेश करने जा रहे हैं। आप कह सकते हैं मंगल का यह गोचर आपके लिए किसी वरदान से कम नहीं है। निसंदेह साढ़े साती की वर्तमान प्रथम ढैया से आप जूझ रहे हैं, वहां पर इस समय गोचर कुंडली में राहु का आपकी राशि पर संचरण करना मानसिक अशांति और परेशानियों को बढ़ाने वाला है। लेकिन यह मंगल का गोचर जो कि अल्पकाल का है, पर आपके लिए बेहद शुभ है, शुभ समाचार लेकर के आ रहा है। भविष्य को लेकर के यदि कोई योजना है जिसे मूर्त रूप देना चाहते हैं तो समझ लीजिए वो समय आ चुका है। समय बहुत बढ़िया है। अधिक से अधिक आगे बढ़ने का प्रयत्न करिए, लाभ कमाने का प्रयत्न करिए, खूब मेहनत करिए। याद रखिए, मंगल आत्मविश्वास है, मंगल वो साहस है जो एक बार आपने कर लिया तो फिर एकादश का मंगल आपके जीवन काल को पूरी तरह से बदल देगा, आपकी पूरी तरह से सहायता करेगा। बस इतना ध्यान रखिए, काम बोलना चाहिए, वाणी नहीं। मेहनत से जी नहीं चुराना। नौकरी पेशा बहुत बढ़िया, आमदनी में वृद्धि, प्राइवेट सेक्टर से जुड़े हैं और बढ़िया।
व्यापारी वर्ग बड़ी जबरदस्त संभावनाओं के साथ आ रहा है यह गोचर। कुछ अच्छा होगा, कुछ बड़ा होगा, आप अपने व्यापार को नई गति दे पाएंगे। बस वाणी पर नियंत्रण जरूरी है। जैसा मैंने कहा, काम बोलना चाहिए, मुंह नहीं। संयमित होकर के आगे बढ़िए। संयमित जीवन, संयमित खान पान। यूं समझ लीजिए कि एक ऐसा समय आपके जीवन काल में आपको प्राप्त हुआ है जहां पूरी तरह से अपने जीवन में ब्रह्मचर्य, ब्रह्मचर्य का वो मतलब नहीं जो आमतौर पर आपको बताया गया है, आप समझते हैं। ब्रह्मचर्य का मतलब है एकनिष्ठ होकर के अपने काम के प्रति समर्पित होकर के यदि लग जाया जाए तो ये वो समय है जो आपके पूरे जीवन को बदल सकता है। ये वो समय है जहां कोई बड़ा निर्णय लेकर के आप बड़ी सफलता हासिल कर सकते हैं। यह गोचर आपको हर तरह से सुखद स्थिति लेकर के ला करके देने वाला है। पारिवारिक जीवन भी पूरी तरह से सुखमय होता दिखाई पड़ रहा है। आइए मैं बता दूं कि मंगल आपके लिए धनपति बनकर के, भाग्यपति बनकर के लाभ भाव में गोचर करेंगे। पहले तो महाधनी योग का निर्माण करेंगे जो कि जबरदस्त है। इसके बाद मंगल की दृष्टि के बारे में आप जानते हैं, मंगल दृष्टि डालेंगे पंचम भाव, द्वितीय भाव पर, धन भाव पर। पंचम भाव की आदत लग गई है क्योंकि ये धन त्रिकोण का पंचम है। यहां पर दृष्टि डालेंगे जहां देवगुरु बृहस्पति पहले से विद्यमान है, और ऐसे देवगुरु पर दृष्टि डाल करके कहीं ना कहीं महाधनी योग का केवल निर्माण नहीं वरन धन के दृष्टिकोण से यह समय अत्यंत श्रेष्ठ सिद्ध होगा आपके लिए। वहीं मंगल की जो दृष्टि पड़ेगी वो पंचम भाव पर पड़ेगी। संतान पक्ष को लेकर के कोई चिंता है वो चिंता दूर होगी, परंतु जो गर्भवती महिलाएं हैं वो थोड़ा सचेत रहें। वहीं मंगल की दृष्टि षष्ठ भाव पर पड़ेगी, देवगुरु बृहस्पति की पांचवी दृष्टि के साथ सम्मिलित रोग रिपु ऋण। जब धन का आगमन श्रेष्ठ हो तो इससे मुक्ति तो स्वाभाविक है मिल जाना, ऋण से मुक्ति मिलेगी। ऋण पाने के लिए प्रयत्नशील हैं तो सफलता मिलेगी। स्वास्थ्य को लेकर के जरा सचेत रहिएगा, वाहन इत्यादि चलाते समय सावधानी बरतिएगा, खान पान पर विशेष नियंत्रण याद रखिएगा। एक शब्द मैंने इस्तेमाल किया, ब्रह्मचर्य। ब्रह्मचर्य ये शब्द अपने आप में बेहद कठिन है और अगर आप इसका पालन करते हैं तो यह गोचर मैंने प्रारंभ में ही कहा meen rashi के जातकों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। महाधनी योग का निर्माण करते हुए भाग्यपति बने मंगल जब लाभ भाव में गोचर करेंगे तो हर तरह से नए रास्ते खोलेंगे। यूं समझ लीजिए कि एक नया विकास, नया बदलाव यह समय आपके लिए अत्यंत श्रेष्ठ होने वाला है। साढ़े साती के चलते जो भी मानसिक अशांति परेशानी आपको मिल रही है, राहु के आपके राशि पर होने के चलते जो भी मानसिक अशांति परेशानी आपको मिल रही है, उन सबसे बचाव का एकमात्र तरीका है हनुमान जी की आराधना। और मंगल के गोचर को और श्रेष्ठ बनाने के लिए करना क्या है, लाल रंग का चंदन अपने माथे पर टीका लगाइए, लाल रंग के वस्त्र का प्रयोग करिए, मसूर की दाल का अपने खाने में अधिक से अधिक उपयोग करिए। यह राशिफल मैं आपको आपके चंद्र राशि के आधार पर बताया हूं। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा मंगल की स्थिति अच्छी है तो आप चाहें तो तांबे का कड़ा धारण कर सकते हैं, मूंगा रत्न धारण कर सकते हैं, इससे भी मंगल को बल मिलेगा। बाकी यह गोचर हर तरह से आपके लिए बढ़िया है। प्रिय दर्शकों, मंगल के इस गोचर की हमने बृहद चर्चा की। मेष से लेकर meen rashi पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों के लिए मंगल कैसा प्रभाव लेकर के आ रहे हैं इन 45 दिनों में, ये हमने जाना।
आज के लिए बस इतना ही। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।